सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स जो आपको मिलते हैं रेडमी और पोको की तरफ से। रेडमी का 9 प्राइम जिसकी कीमत है सिर्फ दस हज़ार, दूसरी तरफ है Poco M2 जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है ग्यारह हज़ार का। तो दोनों में सिर्फ एक हज़ार का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं दस हज़ार में रेडमी के 9 प्राइम के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक दिया गया है कवर जिसकी क्वालिटी आपको नॉर्मल मिलती है, सिंपल ट्रांसपेरेंट बैक कवर। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में छोटा सा चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी नॉर्मल है। इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही, तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ आपको नहीं दिया गया, ये मुझे इसमें कमी लगी। कम से कम अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर होता तो काफ़ी अच्छा रहता। बाकी ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो आप मार्केट से ख़रीद के एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वो आपको अलग से ही ख़रीदना पड़ेगा। तो ये सारा सामान आपको मिलता है दस हज़ार में Redmi 9 Prime के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप एक हज़ार और ज़्यादा खर्च करते हैं Poco M2 पे तो ग्यारह हज़ार में उसके साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं इसको, इसमें भी आपको सबसे पहले एक मिनी बॉक्स ही मिलता है जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। लेकिन पहली कमी यह है इसके साथ आपको कवर नहीं दिया गया, वो आपको अलग से ही ख़रीदना पड़ेगा। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है वैसी ही डेटा केबल जैसी Redmi 9 Prime के साथ मिलती है, और ये भी एक टाइप सी केबल है। तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स एक जैसे हैं। डेटा केबल की क्वालिटी बिल्कुल सेम है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में बिल्कुल उसी तरीके के लुक में चार्जर, और इसके अंदर भी आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो चार्जर भी आपको एक जैसा ही दिया गया है, इसके साथ भी दस वाट का है और रेडमी के 9 प्राइम के साथ भी आपको दस वाट का ही मिलता है। तो देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स के साथ आपको बॉक्स के कंटेंट्स एक जैसे ही मिलते हैं। कम से कम इसके साथ तो फास्ट चार्जर होना चाहिए था क्योंकि इसकी कीमत भी एक हज़ार ज़्यादा है। तो दोस्तों रेट के हिसाब से देखा जाए तो रेडमी का 9 प्राइम ही सस्ता ज़्यादा अच्छा है इस मोबाइल से इस चीज़ के अंदर, क्योंकि बॉक्स के कंटेंट्स आपको इसी मोबाइल की तरह मिल जाते हैं एक हज़ार कम में ही। तो इस चीज़ में 9 प्राइम अच्छा है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी भी एक जैसी दी गई है। हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है आपको, और लुक वाइज भी डिज़ाइन आपको दोनों में लगभग एक जैसा ही दिया गया है। बीच में कैमरे मिल जाते हैं और कैमरे के ठीक नीचे दिया गया है फिंगरप्रिंट स्कैनर।
दोनों के अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलती है। तो लुक वाइज भी दोनों का डिज़ाइन एक जैसा है और क्वालिटी भी एक जैसी है। बस ब्रांडिंग का आपको फ़र्क मिल जाता है रेडमी और पोको की। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो डिज़ाइन के अंदर भी रेडमी का नाइन प्राइम ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि एक हज़ार कम कीमत है इसकी। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो नाइन प्राइम में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगा का, दूसरा आठ, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगा का, फ्रंट है इसका आठ मेगा का। Poco M2 में भी आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का। इसका भी फ्रंट कैमरा आपको आठ मेगापिक्सल का मिलता है। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको दोनों ही मोबाइल्स के अंदर रेट के हिसाब से काफ़ी अच्छी मिल जाती है। कैमरे के अंदर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। बाकी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में से आप कोई सा भी ले सकते हैं अगर आपको अच्छा कैमरा चाहिए और आपका बजट सिर्फ दस या ग्यारह हज़ार तक का ही है, तो कैमरे को लेकर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। बाकी आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों में किसका कलर ज़्यादा पसंद आया आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जब क्वालिटी सेम है डिज़ाइन की तो मुझे रेडमी का 9 प्राइम ही ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि कीमत कम है। बात करो दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ भी एक जैसा दिया गया है 6.5 इंचेस का, और दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको I P S full H D plus display मिल जाती है। तो इस चीज़ के अंदर भी दोनों एक जैसे हैं, साइज़ भी दोनों में सेम है और क्वालिटी भी आपको एक जैसी दी गई है। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। रेडमी के 9 प्राइम में आपको होम स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ Poco M2 में आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है। यूज़र इंटरफेस के अंदर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे, फिर भी अंदर से चलाने में ज़्यादा अच्छा लग रहा है Poco M2। User interface को लेकर मुझे Poco M2 थोड़ा सा ज़्यादा पसंद आया Redmi 9 Prime से। बाकी दोस्तों ये आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब सबसे पहले अगर आप डिज़ाइन देखेंगे डिस्प्ले का तो वो भी दोनों के अंदर एक जैसा दिया गया है। नॉच वाला डिज़ाइन आपको मिल जाता है, सेम नॉच दी गई है। इसी के साथ एजिस बेजल्स आप देखेंगे तो वो भी लगभग बराबर मिल जाते हैं। बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्वालिटी के बारे में तो दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स हैं, ब्राइटनेस हैं, वो हर चीज़ आपको दोनों में एक जैसी ही दी गई है। डिस्प्ले की क्वालिटी में भी फ़र्क नहीं है, साइज़ में भी फ़र्क नहीं है और दोस्तों डिज़ाइन के अंदर भी फ़र्क आपको नहीं मिलता। तो डिस्प्ले में भी दोनों एक जैसे हैं, लेकिन 9 प्राइम सस्ता है Poco M2 से। तो रेट के हिसाब से 9 प्राइम ही ज़्यादा अच्छा है डिस्प्ले को लेकर भी Poco M2 से। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो बिल्कुल सेम जगह पर सेम डिज़ाइन में आपको charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में वॉल्यूम के बटन्स, उसी के ठीक नीचे पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है और आईआर ब्लास्टर मिल जाता है, जिससे आपका एमआई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप इन दोनों मोबाइल से चला सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। बाकी दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड 10। इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं। अब फ़र्क ये है दोस्तों रेडमी के 9 प्राइम के अंदर तो आपको दस हज़ार में मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज।
लेकिन Poco M2 के अंदर आपको ग्यारह हज़ार में दी गई है छः जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो दो जी बी रैम का फ़र्क है। Poco M2 में आपको ज़्यादा मिल जाती है नाइन प्राइम से। इस चीज़ में Poco M2 ज़्यादा अच्छा है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो नाइन प्राइम के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार बीस एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इसमें आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। Poco M2 के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये भी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन रेट के हिसाब से देखा जाए तो नाइन प्राइम ही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसमें आपको कम कीमत में Poco M2 की तरह अच्छी बैटरी दी गई है। अगर Poco M2 के साथ फास्ट चार्जर होता तो काफ़ी अच्छा रहता। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो प्रोसेसर भी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको सेम ही दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको वैसे तो प्रॉब्लम नहीं होगी। दोनों मोबाइल्स हैवी यूज़ के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। बाकी दोस्तों अगर और ज़्यादा बेटर प्रोसेसर होता Poco M2 में तो और ज़्यादा अच्छा रहता। प्रोसेसर के अंदर दोनों ही मोबाइल्स एक जैसे हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, फिर भी आपको थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलती है Poco M2 के अंदर। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो अगर आपको अच्छी डिस्प्ले चाहिए तो आप रेडमी का 9 प्राइम खरीदिएगा। इसके अंदर आपको डिस्प्ले Poco M2 की तरह काफ़ी अच्छी दी गई है और कीमत भी कम है। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन तो डिज़ाइन की क्वालिटी में भी दोनों एक जैसे हैं। आप रेडमी का 9 प्राइम ही खरीदिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा कम कीमत में। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो कैमरे के अंदर दोनों अच्छे हैं। बाकी 9 प्राइम सस्ता है तो अच्छे कैमरे के लिए आप 9 प्राइम खरीदिएगा। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी और प्रोसेसर तो भी आप 9 प्राइम ही खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स की कीमतों को देखें तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको Features बिल्कुल एक जैसे ही मिल जाते हैं। डिज़ाइन की क्वालिटी भी दोनों में एक जैसी है, कैमरा भी दोनों में आपको लगभग एक जैसा दिया गया है, दोनों में काफ़ी अच्छा है। इसी के साथ डिस्प्ले भी एक जैसे मिल जाती है, बैटरी प्रोसेसर भी दोनों में एक जैसे दिए गए हैं। बस दो चीज़ों का फ़र्क है Poco M2 के अंदर। एक तो इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस थोड़ा अच्छा मिल जाता है, दूसरा दो जी बी रैम ज़्यादा दी गई है। तो दोस्तों अगर आपके लिए बजट मैटर नहीं करता, आप दस हज़ार ग्यारह हज़ार दोनों ही खर्च कर सकते हैं। तो मैं आपसे कहूँगा अगर आपके लिए बजट मैटर नहीं करता तो आप Poco M2 खरीदिएगा। दो चीज़ों में ये मोबाइल और ज़्यादा बेटर है रेडमी के 9 प्राइम से। बाकी Poco M2 अगर और ज़्यादा बेटर होता तो काफ़ी अच्छा रहता, कम से कम इसका डिज़ाइन तो अलग होना ही चाहिए था, बिल्कुल सेम है 9 प्राइम की तरह। तो रेट ज़्यादा होने की वजह से Poco M2 दो चीज़ों में ज़्यादा बेटर है। बाकी रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोनों ही मोबाइल्स आपको एक जैसे ही मिलते हैं, ज़्यादा बेटर है Poco M2। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके, आप 1000 सस्ता दो चीज़ों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करके 9 प्राइम खरीदना पसंद करेंगे 10,000 का, या फिर 1000 महंगा Poco M2, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों यूज़र इंटरफेस थोड़ा बेटर होने की वजह से मुझे Poco M2 पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी फ़र्क सिर्फ दो चीज़ों का ही है। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।